Hi, welcome again. Children, we will continue our first lesson. ये भी रिवीजन चैप्टर है, पर पार्ट थ्री में हम देखेंगे। हमारे कितना पेज नंबर तक हो गया था। अब हम नेक्स्ट पेज नंबर ओपन करेंगे। अब हम अब हम लोग पेज नंबर ट्वेल्व ओपन करेंगे। एलेवन तक क्लियर था ना? तो पेज नंबर ट्वेल्व आप लोग भी साथ में मेरे साथ ओपन कीजिए। पेज नंबर ट्वेल्व में क्या है? ये तो टाइगर आ गया। कितना बड़ा सा टाइगर है ना? डर लगती है आप लोगों को टाइगर देखकर? तो यहाँ ध्यान से देखिए। A tiger can see six times better at night than most of us. यहाँ पे क्या है? बाघ अंधेरे में भी हमसे छह गुना बेहतर देख सकता है। देखिए कितने उसके बड़े से हैं। और बाघ की जो मूछ होती है वो हवा में हुए कंपन को का भाप लेती है और उसे शिकार की बिल्कुल सही स्थिति का पता चल जाता है। इससे इन्हें अंधेरे में रास्ता ढूँढने में भी मदद मिलती है। यहाँ पर देखिए टाइगर के बारे में और क्या बता रहे हैं। बाघ अपनी ही इलाकों में रहता है, अपनी गंध छोड़ते जाते हैं। ये इलाका कई किलोमीटर बड़ा हो सकता है। एक बाघ किसी दूसरे बाघ की यूरिन की गंध को झट से पहचान लेता है, फिर उसे उसी इलाके में घुसता है या फिर या नहीं, यह तो उस बाघ की मर्जी। अब यहाँ पे देखिए क्या बता रहे हैं। Tigers make different sounds of sorry sounds for different purpose like when it is a angry और to call out a tigers. तो बाघ मौके के अनुसार अपनी आवाज़ बदलता रहता है, गुस्से में अलग आवाज़ और बाघिन को बुलाना हो तो अलग आवाज़, कभी कहरना तो कभी गुर्गाना। बाघ को गुर्गाना तीन किलोमीटर दूर तक सुना, सुना जा सकता है। फिर क्या करता है और बाघ हवा में पत्तों को हिलाने और शिकार के झाड़ियों में हिलाने हिलती हुई आवाज़ में अंतर को भाप लेता है। बाघ के दोनों कान बाहर की आवाज़ इकट्ठे करने के लिए अलग-अलग दिशाओं में बहुत ज़्यादा घूम भी जाती है। आप सबने देखा है ना टाइगर को? जू में तो सबने टाइगर को देखा ही होगा, तभी अपने बुक में भी देख लीजिए। ओके, अब नेक्स्ट पेज करें, नेक्स्ट पेज ओपन करते हैं। यहाँ पे देखिए नेक्स्ट पेज थर्टीन में आपके लिए क्वेश्चन है। The tiger is one of the most alert animals and it today tigers are in dangers. बाघ इतना सतर्क जानवर है, लेकिन इससे सबसे बावजूद आज वह खतरे में है। What do you think are some of the Dangers to tiger in the jungle. सोचो जंगल के बाघ को किन चीज़ों से खतरा होगा? Can human beings also be a threat to animals? How? क्या हम भी जानवरों के लिए खतरा बन रहे हैं? अगर बन रहे हैं तो कैसे? क्या आप जानते हो हाथी को उसकी दांतों और वो जो गैंडे होते हैं उनके सींग, शेर, मगरमच्छ और सांप को उसकी खाल के लिए मार दिया जाता है। कस्तूरी हिरन को थोड़ी सी खुशबू के लिए मारा जाता है। जानवरों को मारने वाले लोगों की शिकार कहते हैं। अब आपको पता है हमारे देश में बाघ और अन्य कई जानवरों की गिनती इतनी कम हो गई है कि इनके लुप्त हो जाने का खतरा है। हमारे देश में सरकार इन्हें बचाने के लिए बहुत से जंगलों की सुरक्षा दे रही है, जैसे उत्तराखंड का जिम कार्बोनेट नेशनल पार्क और राजस्थान के भरतपुर जिले में घना। इन जंगलों में जानवरों का शिकार माना है। यहाँ लोग जानवरों या जंगलों का कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकते। अगर हम जंगलों को नुकसान पहुँचाएँगे तो एनिमल्स कहाँ जाएगा? तो जैसे हम अपने घर में रहते हैं ना सेफ, उसी तरह से हमें जानवरों के लिए जंगल सेफ है, इसलिए हमें पेड़ नहीं काटनी चाहिए। पेड़ काटेंगे तो फिर जानवर रहेंगे कैसे? तो इसलिए उनकी जंगलों को हम नहीं काट सकते हैं कि वो आराम से वो अपनी घर जैसा फील कर सके वहाँ पर। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है, find out where are other such national parks in India, collect information on these and write a report. क्या तुमने कभी ध्यान दिया कि तुम, सॉरी, क्या क्या तुमने कभी ध्यान दिया बहुत से गायक गायिका गाते समय अपने कान पर हाथ रखते हैं, वे ऐसा क्यों करते हैं? फिर नेक्स्ट क्या है, सॉरी मैंने गलत बता दिया ना। यहाँ पर क्या है, where are other such national park in India. Bharat में जानवरों की सुरक्षा के लिए ऐसे नेशनल पार्क और कहाँ कहाँ है? Collect information on this and write a report. इनके बारे में जानकारी इकट्ठे करके हमें रिपोर्ट तैयार करनी है, अपनी नोटबुक में लिखनी है। What we have, अब आगे ध्यान दीजिए हम क्या समझे। क्या क्या तुमने कभी ध्यान दिया कि बहुत से गायक गायिका गाते समय अपने कान पर हाथ रखते हैं, वे ऐसा क्यों करते हैं? फिर सेकंड क्या है, giving example of animals that may have a very strong senses of sight, hearing और स्मेल। कुछ एग्जाम्पल देकर समझाओ जिसमें हमें पता चलता है कि जानवरों को देखने, सुनने, सूंघने और महसूस करने की शक्ति बहुत तेज होती है।
तो यहाँ तक पता चला आप लोग को। अब पेज नंबर नेक्स्ट ओपन करेंगे। देखिए पेज नंबर फोर्टीन में आपके लिए एक सुंदर सी एक्टिविटी है। यहाँ पे क्या करना है? For this you need think paper, pencil, scissor, sketch pen. यहाँ पे क्या ना, हमें थोड़ी सी सामान लेनी है, थोड़ा मोटा कागज़ लेना है, पेंसिल लेना है और कैंची लेना है। फिर यहाँ पे देखिए क्या करनी है हम लोग को। यहाँ पे कागज़ में से लंबी पट्टी हमें काटना है। इस पट्टी पे चित्र में दिखाए तरीकों से निशान लगाना है। फिगर देखना है, फिर हमें ट्राई करना है। फिर वन से लेकर सिक्स तक के निशानों पर काट कट लगाना है। फिर वन से टू नंबर के काटे हुए हिस्सों को आपस में फंसाना है। इस तरह से थ्री और फोर में और फाइव और सिक्स में फंसाना है। फिर पिक्चर में देखिए सेकंड और थर्ड नंबर, इसमें फिर थर्ड में कुछ क्या है, डॉगी के पैर वाले हिस्से पर जो निशान दिख रहे हैं उन पर भी कट लगाओ। सिर के ऊपर के कटे हुए हिस्से को मोड़कर कुत्ते के कान बनाओ। है ना मज़ेदार? ऐसा आप ट्राई करो घर पर एक एक्टिविटी। और ये वाला चैप्टर यहीं पे एंड होता है। मैं इसके साथ इसका सोल्यूशन पेपर भेज दूंगी, तो आप लोग क्या करना, सोल्यूशन पेपर इसकी पूरी नोटबुक में लिखना, वन टाइम लिखना, टू टाइम्स लिखना, बट उसको याद करना। ओके, अच्छे से याद करना, बोल बोल के लिखने की कोशिश करना। Okay, take care, bye bye.